हिंदुओं से बदला लेने के लिए कांग्रेस ने तीन महाघटिया कानून बनाए। एक उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया प्लेस ऑफ़ वर्शिप एक्ट, दूसरा उन्नीस सौ बानवे में बनाया माइनॉरिटी कमीशन एक्ट और तीसरा उन्नीस सौ पंचानवे में बनाया वक्फ एक्ट। और हिंदुओं से बदला लेने की बात मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि राम मंदिर का मूवमेंट 1988 से पीक पे आना शुरू हुआ 1990 में एकदम पीक पे आ गया था, कार सेवा शुरू हो चुकी थी। इसलिए हिंदुओं से बदला लेने के लिए, हिंदुओं को नीचा दिखाने के लिए कांग्रेस की सरकार ने सबसे पहले उन्नीस सौ इक्यानवे में प्लेस ऑफ़ वर्शिप एक्ट बनाया और उसका मूल कारण था कि उस समय एक नारा दिया जाता था, अयोध्या तो झांकी है, काशी मथुरा बाकी है। कांग्रेस की सरकार ने उन्नीस सौ इक्यानवे में कानून बना के काशी और मथुरा कभी हम फ्री न करा पाए, जिन मठ मंदिरों पे हमारा मुगलों ने कब्जा किया, वहाँ पे मस्जिद बनवा दिया, उसको हम रिस्टोर न कर पाए, उसलिए उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में कानून बना दिया प्लेस ऑफ़ वर्शिप एक्ट। यह कानून कहता है कि अयोध्या का मुकदमा तो कोर्ट से चलेगा, बाकी सारे के सारे मुकदमे जो कोर्ट में चल रहे हैं खत्म हो जाएँगे, नया कोई मुकदमा फ़ाइल नहीं हो पाएगा। इसका मतलब हिंदू, जैन, बौद्ध और सिख के लिए कोर्ट का दरवाज़ा ही बंद कर दिया। किसी भी लोकतांत्रिक देश में जो विवाद होता है उसका समाधान कोर्ट के ज़रिए होता है। अगर कोर्ट का दरवाज़ा बंद हो जाएगा तो लोकतंत्र खत्म हो जाएगा, भीड़ तंत्र हावी हो जाएगा। लेकिन कांग्रेस की सरकार ने यह काम किया। वो कांग्रेस की सरकार ने कहा तुम्हें कोर्ट जाने नहीं देंगे और अगर वैसे तुम भीड़ इकट्ठा करोगे तुम्हारे ऊपर गोली चलवाएँगे। आखिर अयोध्या में गोली चली ना, हिंदू मारे गए ना, तो कोर्ट जा नहीं सकते, भीड़ इकट्ठा कर नहीं सकते, भीड़ इकट्ठा करोगे लाठीचार्ज करेंगे, गोली मारेंगे और कोर्ट तुम्हें जाने नहीं देंगे। हमारा राइट टू रिलीजन छीन लिया, हमारा राइट टू कल्चर छीन लिया। जिन जिन मंदिरों का, जिन मंदिरों के बारे में हमारे किताबों में लिखा हुआ है, उन मंदिरों को हम वापस नहीं ले सकते। कांग्रेस ने कानून बना के बाबर, हुमायूं, तुगलक, गजनी, गोरी, औरंगज़ेब के इलीगल काम को लीगलाइज कर दिया। जो उन्होंने हमारे मठ मंदिरों पर अवैध निर्माण किया, अवैध कब्जा किया, कांग्रेस ने उसको लीगलाइज कर दिया। इसलिए मैं कहता हूँ, उन्नीस सौ इक्यानवे का प्लेस ऑफ़ वर्शिप एक्ट भारत का सबसे घटिया कानून है और यह कांग्रेस का महापाप है। इस महापाप को खत्म करना बहुत ज़रूरी है। मैं धन्यवाद दूँगा सांसद हरनाथ यादव जी को कि उन्होंने इसके खिलाफ संसद में आवाज़ उठाया है, उन्होंने प्राइवेट मेंबर बिल भी पेश किया है और हमें पूरा भरोसा है कि अब आने वाले सत्र में नई सरकार में यह प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट खत्म होगा। और वो इसलिए विश्वास है क्योंकि मोदी जी ने संसद में कहा है कि हम ऐसा भारत बनाएँगे जो अगले एक हज़ार साल सुरक्षित रहे। कायदे से कांग्रेस की सरकार को, कांग्रेस की सरकार को कानून बना के जो हमारा मथुरा का मंदिर था उसको रिस्टोर करना चाहिए था। जो जौनपुर में अटाला है, जहाँ पे अटाला मस्जिद बन गई है, उसको रिस्टोर करना चाहिए था। जो हमारा ज्ञानवापी है, इसको रिस्टोर करने के लिए कानून बनाना चाहिए था। एक कानून बनाते गुजरात का जो रुद्र महालय मंदिर है, जहाँ जामी मस्जिद बनी है, उसको रिस्टोर कर लेते। कानून बना के जो गुजरात में भद्रकाली मस्जिद पे अवैध कब्जा हो रखा है, जहाँ जामा मस्जिद बनी, उसको रिस्टोर कर लेते। जो बंगाल में अदीना मस्जिद बन गई हमारे मंदिर के ऊपर, उसको रिस्टोर कर सकते थे। जो मध्य प्रदेश में बिजिया मंदिर के ऊपर मस्जिद बन गई है, उसको रिस्टोर कर सकते थे। जो यहाँ पे दिल्ली में जो जैन मंदिरों के ऊपर एक कुतुबुल इस्लाम बन गई है मस्जिद, उसको रिस्टोर कर सकते थे। जो हमारा ऐतिहासिक मध्य प्रदेश का धार है, जहाँ भोजशाला, जहाँ सरस्वती माता का मंदिर है, उनकी मूर्ति थी, उसको रिस्टोर कर सकते थे। लेकिन कांग्रेस ने हमारे मठ मंदिरों को रिस्टोर करने की बजाय, रिस्टोर करने के लिए कानून बनाने की बजाय ऐसा कानून बनाया कि हम तुम्हें कोर्ट के ज़रिए भी रिस्टोर नहीं करने देंगे और भीड़ के, भीड़ भीड़ तो इकट्ठा होने नहीं देंगे। जब जब यहाँ पे कार सेवा होती है इन मंदिरों के पास, धारा 144 लग जाती है। कांग्रेस की चूँकि हर जगह राज्य सरकार थी तो कांग्रेस को पता था सरकार तो हमारी रहेगी, तो हम उनको पुलिस से पीट, पिटवाते भी रहेंगे, लाठियों से पीटते भी रहेंगे और हम कोर्ट भी जाने भी नहीं देंगे। अब अब की बार 400 पार इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि हमें भारत के सभी मठ मंदिरों को वापस रिस्टोर करने के लिए एक नया कानून चाहिए। ये प्लेस ऑफ़ वर्शिप एक्ट खत्म करवाना है और नया कानून बना के सारे मठ मंदिरों को रिस्टोर कराना है, क्योंकि कोर्ट के ज़रिए अगर रिस्टोर करते रहेंगे तो 50-50 साल लगता रहेगा, 100-100 साल लगता रहेगा। पता चला 50 साल लग जाएगा ज्ञानवापी को लेने में, फिर 50 साल लग जाएगा मथुरा को लेने में, फिर 50 साल लग जाएगा भद्रकाली को लेने में, फिर 50 साल लग जाएगा भोजशाला को लेने में, फिर 50 साल लग जाएगा अटाला को लेने में। ये ये काम नहीं करना। अब तो कानून बना के एक एक्सपर्ट कमेटी बने, उसमें हिस्टोरियन हो, एएसआई के लोग हो, जज भी हो, वैज्ञानिक भी हो, सब हो, वो मिलके जाके उन मठ मंदिरों का सर्वे कर ले, उनको एग्ज़ाम कर ले, और जो जहाँ पे क्लियर स्पष्ट हो रहा है कि नहीं ये तो मंदिर था, उसको वापस रिस्टोर कर ले। कानून के ज़रिए रिस्टोर करना बहुत आसान है। दूसरा जो घटिया कानून बनाया कांग्रेस ने, वो उन्नीस सौ बानवे में बनाया माइनॉरिटी कमीशन एक्ट। मुस्लिम्स को फ़ायदा पहुँचाया, क्रिश्चियंस को फ़ायदा पहुँचाया, हिंदुओं को आपस में बांट दिया।
जैन, बौद्ध और सिख को माइनॉरिटी घोषित कर दिया, जबकि जैन, बौद्ध और सिख हिंदू कहलाते हैं। बाकी जितने भी कानून हैं वहां पे जैन, बौद्ध, सिख हिंदू कहलाते हैं। याद रखिए, उन्नीस सौ बानवे के पहले कभी भी हिंदू और बौद्ध आपस में लड़ते नहीं थे, हिंदू और जैन का आपस में कभी झगड़ा नहीं होता था। ये सारा सारा जो झगड़ा शुरू हुआ है ये उन्नीस सौ बानवे के माइनॉरिटी कमीशन एक्ट के कारण हुआ है, जिसने हिंदुओं को बांटा है और मुस्लिम्स को फायदा पहुंचाया। ये घटिया कानून बनाया कांग्रेस ने। इस उन्नीस सौ बानवे के माइनॉरिटी कमीशन एक्ट को भी खत्म करवाना है, माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्ट्री को खत्म कराना है, माइनॉरिटी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को भी खत्म कराना है। तो इसलिए मैं कहता हूं अब की बार 400 पार जरूरी है। जो तीसरा घटिया कानून बनाया वो वक्फ एक्ट उन्नीस सौ पंचानवे में। वैसे जो पहला वक्फ एक्ट बना था वो नेहरू जी ने बनाया था उन्नीस सौ चौवन में। इंदिरा गांधी ने उसको और मजबूत किया, राजीव गांधी ने वक्फ एक्ट को और मजबूत किया, लेकिन नरसिम्हा राव ने तो सारी सीमाएं तोड़ दिया। उन्नीस सौ पंचानवे का जो वक्फ एक्ट है वो तो अनलिमिटेड पावर देता है, किसी भी जमीन के ऊपर वक्फ बोर्ड हाथ रख दे तो कहेगा वो वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी हो जाएगी। किसी जमीन को, किसी पार्क को जाके कह दे यहां बाबर का घोड़ा घास खाता था, किसी भी सरकारी किसी जंगल में जाके कह दे यहां औरंगजेब का घोड़ा घास खाने आता था, वो जंगल उसका, वो पार्क उसका, वो ऊसर जमीन उसकी, वो बंजर जमीन उसकी, वो खेल का मैदान उसका। लोगों की जमीन वक्फ बोर्ड नहीं छीन रहा है, बल्कि जो पब्लिक लैंड है, जो सरकारी जमीन होती है, पार्क होता है, खेल का मैदान होता है, गोचर की जमीन होती है, बंजर जमीन होती है, ऊसर जमीन होती है, आदिवासियों के गांव, वहां पे जा जा के कब्जा करता चले जा रहा। रेलवे और डिफेंस के बाद सबसे ज्यादा जमीन इस समय वक्फ बोर्ड के पास। ये सारी जमीन वापस लेना है, सभी सारी जमीन तभी वापस हो सकती है जब वक्फ एक्ट खत्म हो और एक नया कानून बन के वो सारे जमीन को वापस ले लिया जाए। तो उन्नीस सौ इक्यानवे का प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट, उन्नीस सौ बानवे का माइनॉरिटी कमीशन एक्ट, उन्नीस सौ पंचानवे का वक्फ एक्ट, ये हमारे लिए बहुत बड़ा खतरा है। और ये तीन कानून खत्म नहीं हुए तो हम खत्म हो जाएंगे। मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं, अगर ये तीन कानून खत्म नहीं हुए तो हम का हम खत्म हो जाएंगे। तो इसलिए इसके बारे में जन जागरण करिए। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, कम से कम चार हजार फेसबुक फ्रेंड बनाइए। पांच हजार बना लेते तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो कम से कम चार हजार फेसबुक फ्रेंड जरूर बनाइए। रोज सौ दो सौ लोगों को अपना फेसबुक फ्रेंड बनाइए। पर डे एक घंटे टाइम निकालिए फेसबुक पे, सौ से दो सौ लोगों को रिक्वेस्ट भेजिए फ्रेंडशिप की। अगले एक महीने के अंदर फटाफट दो तीन हजार नए लोगों को जोड़ लीजिए और सही बात लिखना शुरू करिए। अगर दल गुलामी नहीं छोड़े, पार्टियों की गुलामी नहीं छोड़े, जाति के आधार पे बटे रहे, भाषा के आधार पे बटे रहे, क्षेत्र के आधार पे बटे रहे, अगड़े पिछड़े के आधार पे बटे रहे, तो ये कानून खत्म नहीं हो पाएंगे। ये कानून तब खत्म होंगे जब आप सब लोग मिलके भारतीय हो जाएंगे और बोलेंगे हम भारतीय हैं, सबसे पहले घटिया कानून बदलो।
और प्रधानमंत्री जी ने बोला है कल कि हम एक ऐसे भारत की नींव रखने जा रहे हैं जो अगले एक हज़ार साल तक सशक्त होगा, समृद्ध होगा। तो स्वाभाविक सी बात है, एक भारत श्रेष्ठ भारत तभी बनेगा जब सारे घटिया कानून बदले जाएँगे। और घटिया कानूनों का दुष्परिणाम आपको बताता हूँ। एक आर्टिकल 370 ने कश्मीर को बर्बाद किया था। कांग्रेस ने ऐसे 50 कानून बनाए हैं 50। आपने कश्मीर में तो आर्टिकल 370 का प्रभाव तो देख लिया ना। पूरे भारत में कांग्रेस ने कम से कम भारत को बर्बाद करने के लिए 50 कानून बनाए। उन सभी कानूनों को खत्म करना पड़ेगा और उन सभी कानूनों को खत्म करने के लिए ज़रूरी है लोकसभा और राज्यसभा में दोनों में दो तिहाई बहुमत हो। याद रखिएगा, चुनाव आ रहा है, अपने रिश्तेदारों से बात करिए, अपने नातेदार नातेदारों से बात करिए और अब की बार 400 पार करिए।